Biography By Rohit चैनल पर आपका स्वागत है। अस्सी के दशक के अंत में आई Chandni movie तो आपने देखी होगी, जो 14 सितंबर उन्नीस सौ नवासी को रिलीज हुई थी और इस मूवी में हमें नजर आए थे Rishi Kapoor, Vinod Khanna, shridevi, Juhi Chawla, Waheeda Rehman, Beena Banerjee, Bharat Bhushan, अनंत महादेवन, विकास आनंद, Anupam Kher आदि एक्टर इस मूवी में नजर आए। हेलो फ्रेंड, मेरा नाम है रोहित कुमार और आप देख रहे हैं Biography By Rohit। इस वीडियो में हम Chandni movie की कुछ अनसुनी बातें बताएंगे जो आपको शायद ही पता हो। अगर आपने हमारा channel Biography By Rohit subscribe नहीं किया है तो हमारे चैनल को जल्दी से आके सब्सक्राइब कीजिए। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। नंबर एक, Chandni फिल्म एक्शन के दौर में बनी थी। एक बार यश चोपड़ा अपनी कार से यात्रा कर रहे थे और उन्होंने सड़क पर केवल एक्शन फिल्मों के पोस्टर देखे। तब उन्होंने एक रोमांटिक प्रेम कहानी बनाने का फैसला किया जो उनकी खासियत थी और Chandni फिल्म का जन्म हुआ। नंबर दो, निर्देशक यश चोपड़ा ने रेखा को चांदनी की भूमिका की पेशकश की क्योंकि उन्होंने उनकी पिछली फिल्म सिलसिला उन्नीस सौ इक्यासी में चांदनी नामक किरदार निभाया था, लेकिन रेखा ने इस रोल को ठुकरा दिया और इस भूमिका के लिए श्रीदेवी की सिफारिश की। नंबर तीन, इस फिल्म में Juhi Chawla वाले रोल के लिए सबसे पहले माधुरी, मीनाक्षी, माधवी और शाहीन को अप्रोच किया गया था, लेकिन उन्होंने इस रोल को करने से मना कर दिया और अंत में यह रोल Juhi Chawla ने निभाया। नंबर चार, Juhi Chawla इस फिल्म को साइन करने के अपने फैसले से बहुत परेशान थीं। उनके कई सीन एडिट कर दिए गए थे, बस एक बेडरूम सीन ही बचा रह गया था। नंबर पाँच, Chandni के मूल संस्करण में ऋषि कपूर की मृत्यु इंटरवल से पहले हो जाती है और विनोद खन्ना इंटरवल के बाद आते हैं, लेकिन बाद में स्क्रिप्ट बदल दी गई। नंबर छः, यह फिल्म उन्नीस सौ बयानवे की गर्मियों में कनाडा में सिनेमाघरों में रिलीज हुई। यह जनता की भारी मांग के कारण हुआ। नंबर सात, अमर अकबर एंथनी के बाद ऋषि कपूर और विनोद खन्ना फिर एक साथ आए। नंबर आठ, यश चोपड़ा विनोद खन्ना के सेट पर लगातार देर से आने से परेशान थे। नंबर नौ, फिल्म के निर्देशक यश चोपड़ा सहित सभी तीन प्रमुख अभिनेताओं Rishi Kapoor, Vinod Khanna और श्रीदेवी का निधन हो चुका है। नंबर दस, गोविंदा का दावा है कि अनिल कपूर के फिल्म से बाहर होने के बाद यश चोपड़ा ने उनसे इस रोल के बारे में चर्चा की। उन्होंने इस रोल के लिए मना कर दिया क्योंकि वह फिल्म के ज़्यादातर हिस्सों में व्हील चेयर पर नहीं बैठना चाहते थे।
नंबर ग्यारह, इस फ़िल्म में Juhi Chawla ने कैमियो रोल किया था। नंबर बारह, यह पहली फ़िल्म थी जिसमें श्रीदेवी और विनोद खन्ना ने साथ में काम किया था। वे रमेश सिप्पी की मल्टी स्टारर ज़मीन 1988 में अभिनय करने वाले थे, लेकिन अंततः यह फ़िल्म बंद हो गई। नंबर तेरह, चांदनी यश चोपड़ा की सर्वश्रेष्ठ फ़िल्मों में से एक है, जिसमें श्रीदेवी ने मुख्य भूमिका निभाई थी। नंबर चौदह, अनिल कपूर को ऋषि कपूर की भूमिका पेशकश की गई थी, लेकिन उन्हें यह भूमिका पसंद नहीं आई, क्योंकि वह पूरी फ़िल्म में व्हील चेयर पर नहीं बैठना चाहते थे। नंबर पंद्रह, चांदनी के साथ पहली बार आनंद बख्शी ने यश चोपड़ा की फ़िल्म के लिए गीत लिखे। उसके बाद आनंद बख्शी ने यश चोपड़ा की सभी फ़िल्मों के लिए गीत लिखे। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, Biography By Rohit चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत।